हेलो स्टूडेंट्स, बेटा आज मैं पेपर लेके आया हूँ डिप्लोमा का 5th sem का, diploma 5th sem mechanical, diploma 5th sem mechanical का पेपर है पंचकुला का, एच एस बी टी का, थ्योरी ऑफ मशीन टोम, जिसे आप 5th sem में बोलते हो टोम बोलते हो, थ्योरी ऑफ मशीन, उसका पेपर है। तो बेटा मैंने पहले भी बताया था पास होना बहुत आसान है। आप 3 4 5 प्रीवियस ईयर के पेपर आप पढ़ लोगे ना तो पास हो जाओगे। तो क्वेश्चन हर साल वही क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। तो देखो सेक्शन ए वही मल्टी चॉइस क्वेश्चन है, एक एक नंबर के आते हैं ये, तो बहुत आसान है। Energy is stored in a flywheel by virtue of its heavy mass, large diameter, high speed. तो ये थोड़ा ये हर साल आते हैं। कैम फॉलोवर, कैम फॉलोवर बहुत आता है, कैम फॉलोवर अच्छी तरह कर लेना। तो एक एक नंबर के हैं। देखो multi choice question 7 8 9 10। तो हमेशा ये याद रखना, मैंने पहले भी बताया था, पास होने के लिए शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन किया करो। 10-10 नंबर वाले क्वेश्चन किया करो, 5-5 नंबर वाले क्वेश्चन पहले किया करो, एक एक नंबर वाले बाद में किया करो, तो आसानी से पास हो जाओगे। तरीका बता रहा हूँ मैं। सेक्शन बी, सेक्शन बी में देखिए ये, ये भी एक एक नंबर के हैं, ये एक वन वर्ड या एक लाइन के पेपर आंसर हैं ये। What is structure, what are under gears, flywheel in a 4 stroke engine. तो बहुत आसान है इसको बाद में। व्हाट इज स्ट्रक्चर ये आप समझा सकते हो। तो ये हर साल ही जो है रिपीट होते हैं आंसर, इसके क्वेश्चन हर साल रिपीट होते हैं। What is resonance, theory of machine mainly divided into and this, ये सब एक एक नंबर के क्वेश्चन आंसर हैं। अब इसमें देखिए सेक्शन सी, सेक्शन सी आ गया, इसमें 12 क्वेश्चन अटेंड करने हैं, जो ईच क्वेश्चन गिवन है 5 मार्क्स, इसको करो। मैकेनिज्म क्या होता है, क्विक, क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्या होता है, ये सब रिपीट होते हैं क्वेश्चन। टर्निंग मूवमेंट डायग्राम बनाओ आईसी इंजन का, 4 स्ट्रोक साइकिल का टर्निंग मूवमेंट डायग्राम, ये बहुत आसान है। Compare flywheel and governor, flywheel क्या काम करती है, एनर्जी को स्टोर करने के काम आता है, ये इंजन में सपोर्ट करता है ये, है ना, जिसे स्पीड को तुम ज़्यादा करोगे तो लोड ज़्यादा करोगे तो स्पीड कम हो जाती है, तो फ्लक्चुएट जो है स्पीड फ्लक्चुएट करती है उसको मेंटेन करता है। तो थोड़ा पढ़ाई करो उसको ना।
ये सब पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन है है ना। तो अब देखिए सेक्शन डी, सेक्शन डी में आ जाओ। सेक्शन डी कितने नंबर का है? ये दस नंबर का है क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन दस नंबर का है सेक्शन डी में। टोटल बीस नंबर का है, तो ये बहुत आसानी से पास हो जाओगे इसमें। इसे शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने ग्रुप में दोस्तों को। Thank you.